नमस्कार, quick news कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है मनीष श्रीवास्तव और हम बात करेंगे एनसीआर में हो रही बारिश के बारे में। भारतीय मौसम विज्ञान के आंकड़ों के अनुसार राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में पिछले 24 घंटों में 2007 के बाद से दूसरी सबसे अधिक बारिश हुई है। बारिश से अधिकतम तापमान में रिकॉर्ड 10 डिग्री तक कमी भी आई है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने कहा है कि एनसीआर में हो रही भारी बारिश मानसून की बारिश नहीं है। मानसून का समय एनसीआर में पिछले 29 सितंबर तक ही था। एनसीआर में मानसून से 516.9 मिलीमीटर बारिश हुई, जबकि मानसून का सामान्य स्तर छह सौ तिरपन दशमलव छह मिलीमीटर है। राष्ट्रीय राजधानी में लगातार बारिश से हवा की गुणवत्ता में सुधार हुआ और ये संतोषजनक स्तर पर पहुंच गया। imd के अनुसार एनसीआर क्षेत्र में मानसून के बाद की बारिश पश्चिमी विक्षोभ का पूर्वी हवा के साथ इंट्रैक्शन के कारण होती है, जहां पश्चिमी विक्षोभ एक ट्रफ या गर्त के रूप में मध्य तथा ऊपरी हवा में स्थित होता है, वहां पूर्वी हवा निचले स्तर पर गहरी गर्त बनाता है। मौसम विभाग के एक अधिकारी के अनुसार निचले वायु स्तर पर होने वाली पूर्वी हवा परिघटना के कारण क्षेत्र में बहुत अधिक नमी आ जाती है, क्योंकि नमी हमेशा निचले स्तर पर, पृथ्वी की सतह पर या उसके आसपास उपलब्ध होती है। यह नमी ही बारिश का कारण बनती है। यह बारिश अरब सागर से गुजरात, पूर्वी राजस्थान होते हुए Delhi क्षेत्र को पार करती है और उत्तराखंड तक होती है।